हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अरे तुम गए नहीं अभी तक जाओ जी में साभ अरे तुम गए नहीं अभी तक जाओ जी में साभ करिशमा भोल रहे हुं मैं अजी वरोड के यहां कंस्राक्शन बिल्डिंग बे खड़ी मुझे तुम से तुम्हारी शादी के बारे में बहुत जरूरी बात कर नहीं है मिम साब मिम साब मिम साब कहां चली गई मैं तो यह छोड़ के क्या था मिम साब मिम साब अरे आप इती जल्दी आगे आप इसे आज हाँ आज काम कुछ काम था यह लो आते आते तुम्हारे लिए कुछ साख सबजिया लाया हूं और इसे फ्रीजर में रख तो विशागा के लिए लाया हूं उसे आइस्क्रिम पसंदेना आज आज आपकी लाड ली यह खाने वाली नहीं है पर क्यों? आज सुबह से ही उदास है खुद को कमने में बंद कर रखा है और खाना भी नहीं खाया उसने तुमने उसे कुछ कह दिया क्या? मैं क्या कहूंगी लेकिन हाँ आज सुबह किसी का फोन आया था हलो हलो, विशाखा बोल रही हूँ जी आज विशाखा बोल रही हूँ देखो, मुझे तुमसे बहुत सरूरी बात करनी है यह बात तुम्हारी शादी के बारे में शादी? कौन से शादी? मुझे इस बारे में कोई बात ने करनी है प्लीज मुझे दुपारा कॉल मत कीजिए. अरे, इतनी मुश्किल से तो, दो अपते पहले टूटी होई शादी को भूल पाई थी. अब फोन करके उसके जखनी किसने हरे कर दी? बहाद पुछा मैने कि किसका फोन था? लेकिन रोई जा रही है, जवाबी नहीं दे रही है. मैं देखता हूँ, तुम चिंता मत को. विशाखा, विशाखा पेटे, विशाखा पेटे, दर्वाजा खोलो. विशाखा, दर्वाजा खोलो, विशाखा! यह दर्वाजा क्यों नहीं खोल रही है? जोने की आवास भी नहीं आ रहे, कहीं है उसने कुछ? तुम विशाखा को नहीं बचानती क्या? वो ऐसा कुछ नहीं करेगी, विशाखा! पेटा, दर्वाजा कोले बटे! विशाखा, दर्वासा कोलना विशाखा! विशाखा? विशा का बेटे, वो शादी वाले फोन कॉल से चिंता में है ना तू? हाँ पापा, काश्मी ने उस कालत लड़के से ज़दना की होती, मेरी वज़े से आप लोगे को कितना अपमान सहना पड़ा अरे नहीं बेटी, ऐसा कुछ नहीं है, उस लड़की के साथ तेरी शादी नहीं हो, यह तो बड़ी अच्छी बात है, उस परिवार से तू बजग गई बेटे, और फिर हमारे इस लाड़ो के लिए इस शहर में कोई लड़की की कमी है, क्या, और क्या, हमारी विशाखा है इत लेकने आ रहे हैं, तुम तयार है ना, आपने पहले क्यों नहीं बताया, ओहो, स्रीमती जी, तो आप तो बता दिया ना, हाँ, पापा, मुझे भागाने के बहुत जल्दी है ना आपको, मैं क्यों नहीं, अब इसके शादी हो जाएगी, तो इस कमरे को मैं अपना स्टड़ हाँ, हाँ, मैं यागा बच्बन, मैंने ही आपको पुन केदा, है लाश के आपरे, जी उस तरब, जी उस तरह, छो दिखा जी जी यह इटिनी कालो, तर लगता है तर लाश को छुपाने की पूरी कोशिश की लेकिन पूरी तरह से काम्याब नहीं हुआ है हाँ छुपानी की तो बहुत कोशिश की है मगर जरूर कुछ न कोई तो भूल गा है वो तो कोई न कोई सुराग तो हमें जरूर मिलेगा पैसे लाश ज्यादा पूरानी नहीं दिख रही है एक काम कुरो वार निकालो इससे अराब से संबल के अराब से संबल कि आखिए यह देखो बड़ी बेरेमी से मारा इस है सामने से सीधे श्याक को खूंप दिया सीने में ना सर देखके लगता है किसे चीखने चलाने का मोका ही नहीं नहीं गड़ा यह देखो इसके सिर के पीछे भी चोट है लगता है जिसने भी यह किया है ना शायद पीछे से आकर इस उलिक शावाले के सिर पर पीछे से भामला किया वार किया यह पेचारा मुड गया हमला और को देखने के लिए तो सामने से चाको खूंप दिया और जेभ में कुछ भी नहीं लेकिन सर एंग कोई रिक्षा वाले को क्यो मारेगा प्रेडी अब दो कोई नहीं मारेगा हो सकता है इस रिक्षा वाले का किर्जह के साथ चकड़ावगडा हुआ होगा जहापसे दुश्मनी हो लेकिन अगर इसकी लाश यहाँ पर है, ते रिक्षा कहाँ पर होगी? सर, यह देखिए. सर, यह खून की भूंबे और कसीटने के नशान है. सर, यह देखो, लगता है, जिसने भी यह किया है, सिर्किशा वाले को यहां से गसीट कर, वो लेकर गया है, वहाँ, एटों में चुपाने के लिए, वो क्या है? किसे आदमी की घड़ी है, और यह तो काफी महंगी घड़ी है, और यह तो काफी महंगी घड़ी है, शायद रिक्षा वाले की होगी, नहीं फ्रडी, यह इस रिक्षा वाले की घड़ी नहीं लगती, इतनी महंगी घड़ी है, यह लाग देड़ लाग की तो घड़ी है, तो रिक्षा में नहीं जाया, मुझे नहीं लगता, देखो और भी कोई शुराग मिलना चाहिए, देखो ज़रा स्पस स्पस्पस. यहरे? सार्र! विल्क शुराओ? यहाँ, सार्र. किसी लड़की की यह डायमंड्य यहरिंग मिली है, यहाँ नीठे गिरियोई थे. यहरे? इसका तो यह के मतलब हो सकता है? जब यहादसा हुआ तब कोई लड़की यहाँ पर मौजुग थी. तब खून लड़की ने किया? सचीन, पता ने खून किस ने किया, लड़की ने या और किसी ने. लेकिन एक बात तो जरूर है कि यह लड़की उस रिक्षा वाले के साथ मौजूद थी. सर, हो सकता है यह लड़की उस आटो वाले की सवारी थी? लेकिन लड़की यहाँ, ऐसे जगे क्या करने आए थी? उने कुछने कोई तो और ही चक्कर है. जो भी हो, तो इस हाथसे में जरूर हाता पाई हुई होई होगी. जिसकी वज़े से वहां पर उखड़ी मिली और अब यह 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 रिंग. केस तो बहुत पशीदा हो गया. इतने सारे सवाल लेकिन जवाब इतने कम. सारे सवालों का जवाब इसी बिल्डिंग में है. इस बिल्डिंग को अच्छी तरफ से चान मारते हैं. दोएगाब। सार्थ सचिन. क्या हुआ? इते वीज़ेगें. चीडियों पे उनकी भूने है. हाँ? यह दिखाए यह तो बहुती अजीब आत है लाश वहां पर और खून की बुंदे यहां मुझे तो कुछ और ही आ रहा है दिमाग में कई और एक लाश तो नहीं इस विल्डिंग में उपर चल कर देखते हैं देखते हैं यह खून के दपे कहां तक है कर दो वाईसाब मैं तो कहता हूँ, अभे और विशाका एक दूसरे के लिए बिलकुल सही, दोनों के खायलात मिलते जुलते हैं, दोनों का सुभाव एक है, और वैसे एक साथ स्कूल में पढ़ चुके हैं, बेटा तुमने अमे पताया नहीं कि तुम अभे को पहले से जानती हूँ नहीं पापा, अभे मेरी क्लास में नहीं थी वो क्या है ना अंकल, हम दोनों की लासे सेम थी पर सेक्शन अगलगते हैं, आप सेक्शन अगले थी और मैं सेक्शन सी में था, वाद यह नहीं जी, अभे के लिए एक से बढ़कर एक खाम्णान से रिष्टे आ रहें लेकिन इ आपकी बेटी से प्यार करते हैं, लेकिन कहन ही पाया, इसलिए आज मुझे आना पड़ा कहने के लिए, पापा, प्लीज, आप मुझे इंबरस कर रहें, हाँ, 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 नेना रो अनुष्का के से, तुम्हारे बेस्फ्रेंड हुआ करते थे वो लोग, हाँ, नेना बे बैंगलोर में जॉब कर रही है, और अनुष्का के रिसेंटली शादी उगई है, मसूरी में, सुना है बहुती कुफूरत जगह है हो, जी, वैसे तो साउथ आफ्रिका भी बहुती सुंदर जगह है, पचीछ साल पहले हमने हमारे हीरो का बिजनेस माश्रू किया था, पर आ क्या बात है, सरिता, क्या हुआ? देखे, लड़का और परिवार तो मुझे अच्छी लग रहे हैं, लेकिन इक बड़ आप साफ साफ पूछ लीचिए, लेन दिन की जो भी बात है, सरिता, क्यों चिंता करती हो, देखो मुझे नहीं लगता कि धिरियंदर जी की कोई मांग ह है, और अगर होगी भी, तो हम मांग पूरी कर देंगे ना, देखो सरिता, मेरी पेंशन है, तुम्हारे जीवर है, और अगर ज़रूरत पड़ी तो हम ये मकान बेज देंगे, आखिर हमारी एक ही बेठी है, ओफो, आप एक पर पूछ तो लीचे ना, कहीं कोई बड़ी मां और रख दीन तो, फिर तो ये रिष्टा नहीं हो पाएगा, खेर, अपनी किसमत है, देखते हैं, जलो, लेजी भाईसाँ, ये सब लाने की क्या ज़र हो थी, इतनी तकलीफ क्यों कि आपने, अरे क्या कहते हैं, ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो आपको लेना ही पड़ेग आपस में बात कल लेते हैं, अरे इतने में बच्चे भी एक दुसरे से बात कलेंगे, अरे ये तो बहुत अची बात है, चलिए भाई साब, आपका बेटा हमें बहुत पसंद है, मुझे भी बिल्कुल विशाक जैसी बहुत चाहिए थी, अगर विशाक अबे को पसंद रहे, उसकी फिकर आप मन केची, हमारी मन्जुरी में ही उसकी हाँ है, ये तो बड़ी अची बात है, तो मैं बात पकी समझू, जी जरूर, बेरेंदर जी, अगर आपकी कोई मांग हो तो आप मुझे, कैसी बात कर ली आप लोगों ने, अरे बाई, बगवान का दिया हुआ सब कुछ है हमारे पास, आपकी बेटी, सिर्फ दो जोरी कपडों में चाहिए, ये आप कर पाएंगे या नहीं, मुझे समझ भी न हमारे एकी बेटी है, हम चाहते है कि उसके शादी बड़े धूम थाम से हो, इसलिए थोड़ा अगर आप हमें वक्त दे दे तो, इसलिए थोड़ा अगर आपकी बात समझता हूं, लेकिन तीन दिनों के अंदर मुझे साओध आफरिका पहुंचना है, सिर्फ मेरे बेटे की मैं अपना पूरा कारुबार चोड़ के आया हूं, अगर आप यह नहीं कर पाओगे तो, यह रिष्टा नहीं होगा, हाँ, सोच लो आप लोग ठीक है, बाइसाब, यह शादी परसो ही होगी, यह तो बहुत अची बात है, मुभारक हो, देखिए, आप शादी की तैयारिया कीजिए, पैसे की चिंता न कीजिए, वो हम करेंगे, जी कैसे है, तुम चिंता मत करो सरिता, भगवान की जो मर्जी है, वह ही होगा, चलो, शादी की तैयारी करते है, पता नहीं, मुझे यह सब ठीक क्यों नहीं लग रहा है, शादे ब्याच यसे चीज, जल्दबासी में करना, कहीं हम, गलत निर्ने तु नहीं ले रहे हैं, सर इस लड़की का चैरा तो पूरी तरह से बिगड़ चुका है, इसकी पहचान करना बहुत मुश्किल होगा, सर लड़की के पास से नहीं कोई आइडेटिफिकेशन मिला है, नहीं कोई मुपाई है, तो लाज को देखके लगता है, कि इसकी और उस ओटो ड्राइवर की मौत लगपक एक ही वक्त होई है, सर, सर, यह लावारिष रिक्षा यहां से थोड़ी दूर पे खड़ी होई थी, लोगों ने मुझे बता है, पर सर, यह रहे रिक्षा के पेपर्स, वो लाज इसी रिक्षा ड्राइवर की थी, चमन नाम था उसका, पर सर, यह फोटू भी लगई उसकी, हाँ, जमन, फुट मालिक था इस रिक्षा का, और कुछ मिला है, सर, मोबाइल मेला है, सर, लेकिन सर, बैटरी डाउन है इसकी, ठीक है, कोई बात मैं, इसमें से हमें बहुत कुछ इंफर्मेशन मिल सके, वाच्मन होना यहां के, कह से ड्यूटी करते हो, दो दो खुर हुए यहां पर, साब जी, यह सब कैसे हुआ, मुझे नहीं पता चला, चुप, लाटक बांग, याद करके बताओ, क्या कोई आ था, यहां पर, इस रिक्षा में से, कोई निया था, इस रिक्षा से, यह कैसे हो सकता, हाँ, तो यह बिल्डिंग से ओटो, दूर इस चमन की पूरी कुंडली निकालो, हाँ भी जी, सार वो, आटो वाले के फोन की डिटेल मिल गई है सार, यह ग्याना बजे के करीब ममतानगर से निकला और साड़े ग्यारा बजे जेली स्टेशन पे पहुँच गया, यह ए, एमजी रोड अंडर कंसक्शन बिल्डिंग प मतलब जेल स्टेशन से उसने सवारी उठाई, तो फिर अभजीत, उस वक्त दो दो मुबाइल फोन होंगे, उस रिख्षा में एक रिख्षा वाले का और शायद इस सवारी का भी, हाँ सर, मुबाइल कंपनी वालों ने बताया के रिख्षे वाले के मुबाइल के साथ साथ मुबाइल ट्रेवल कर था, जेवंतियो फेडी लगी हैं उसका डिटेल निकालने में, चलो अच्छा, हम देखना यह है कि सर, वो सवारी विक्टिम थी या मजरिम, सर, वो जो ऑटो की सवारी का मुबाइल नंबर था, वो दिल्ली का नंबर है, और किसी करिश्मा के नाम प पूपटवाडी का कोई उदेखुमार है, पूपटवाडी, उदेखुमार, पंकच, काम कर दो, इस दिल्ली वाली करिश्मा के सारे डिटेल निकाल, पूरे के पूरे डिटेल, परभजीत, इस पूपटवाडी के उदेख से निल लेते हैं, पता तो चले, ऐसी भी क्या बा इनके फेस को हम रिकंस्ट्रक नहीं करवा सकते हैं, बट मुश्किल काम है तारेका, बट बट लगेगा, लेकिन एक बात जबर पता चल देए, ये पता चल गई कि ये काम क्या करती थे, क्या काम? तारेका ये लड़की एक नर्स थी, नर्स, नर्स? नर्स? ये देखो, ये ये इसकी उंगलिहों पर और ये अंगुठे पर ये कॉल्मों ये निशान तो जदा तर उनहीं लोगों के हाथों में होता है जो दूसरों को इंजेक्शन देते हैं एक जाक्ली तारेका, अ मुझे लगता है ये खून या तो किसी बदले की भागना से किया गया है, या फिर कुई व्यार का चक्क dzi। तूम को ऐसा लगता था तुम पर Grade का ineदे क्योश्य तूममध भारो हमारे लाघ में पास आड़ल सब्दू कर अ अरब जिए evidence, टूम्हारे और मेरे ये बीचमि जो भी था ना वह खत्भ कि यहां पे तो शादी की तयारियां चल रही है पुस्तास किसे करेंगे वही तो लेकिन एक बात याद रखना ऐसे माहूल में जरा समझजारी से काम लेते हैं किसी को टेस नहीं पॉंच नहीं चाहिए है ना कि यहां आई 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 आप लोग लड़के मालो को तरफ से देखिए हम लोग महमान नहीं है हम लोग CID से आएं यहां सब कुछ ठीक तो है ना देखिए आप फिकर मत कीजिए हमें पता है आपके गर में शादी का रस्म चल रहा है लेकिन देखिए बात को ज्यादा नहीं है सिर्फ दो मिनिट की बात है एक बात बताईए कल लैंड लाइन बे कोई अंजान फोन आया था हाँ मेरी बेटी विशाखा ने फोन उठाय था था जर बुला ये ना विशाखा को विशाखा वेटी एक मिनिट इधर आना हां जी एक मिनिट जी पापा बेटे ये हाई वशाखा शादी मुबारक हो थैंक यू हम CID से है मैं इस्पेक्टर श्रियाओ कल सुबे दस पचे लैंड लाइन पे कॉल आया था जी आया था किसका फोन था किसी करिश्मा का फोन था बद मैं उसे नहीं जानती अगर तुम उस लड़की को नहीं जानती हो तो उसने तुमें क्यों क्यों के तर अरसल वो मुझसे मिलना चाहती थी पर मैंने उसे मना कर दिया तुम तो कह रहे हो तुम उसे जा कुछ बताया उसने? छी तब तब तो मुझे भी नहीं पता थे कि मी शादी अने वाली है पुर्शा इने भी पिछली शादी की पार में बात करना चाहती थी मतलब विशाखा तुमारी पहली भी एक शादी थे हो चुकी थी जो तूट चुकी है देखी प्लीज अगर इस बारे में इस वाग बात न करें तो अच्छा होगा बड़े मुश्किल से उस सब में से यह उवर पाई है प्लीज पापा, इस ओके, मुझे बस बात से कोई फरक नहीं पड़ता है पर आप इस फोन कॉल के बारे में मुझे इतने सवाल के पूछ रहे हैं दरअसल बात यह है कि करिश्मा नाम की उस लड़की का कड़ी एक मिनिट में समझाता हूँ देखे यह करिश्मा जिसने फोन किया था यहाँ पर हम उससे मिलना चाहते है एक केस के सिलसिले में कि यह करिश्मा कोई मुझरिम है क्या? कैसे कोई जून किया है? और यह मुझसे क्या बात करना चाहती है? तेखो करिश्मा मुझरिम है या नहीं यह अब तक तैनी हुआ है खे? छोड़ो आप लोग शादी के तैयारिया करो और विशाखा हम सब की तरफ से शादी मुबारक हो थांक यू हलो सुनो सब गडबड हो गया है सी आईडी आगई है आजी क्या आले बास? फिरसे बन गया चेरा? अजी चेरा बनने में टाइम नगता है नहीं और कितना टाइम चहिए तुषी? प्रद्युमान जैसे ही मेरी शकल देखेगा पीछे पढ़ जायागा कितना टाइम लेगा चेरा बनाने में? यार इतना सा काम है सानुखिये एक बात बताओ आप लोगों को वाकई कुछ पता ने चला उस लड़की के बारे में हमें फिद्ना बता चल जुका है कि उस लड़की का नाम करिषमा है और वो दिल्ली के रहने वाली थी अगर में बताओ कि करिष्मा एक नर्स थी, तो यार अभर में देए बात पता चलीयी सेट वो दिल्ली में 10 star hospital में थार्स है यह वह कहते हैं नंगूर के हाथ में अंगूर एक्जाक्टि एक्जाक्टि मुदेची आप रो रहे हूँ सब ठीक तो है न यह तो खुशी के आसो है आज अपने बेटी को दुलन बना जो देख पा रहा हूँ है इसलिए आपसे कुछ बात करनी थी हाँ हाँ तो कहिए न यह तो कहना ठीक नहीं होगा जरा अंदर चलिये न क्यों हमसे शादी में कुछ कमी रहे गए क्या नहीं नहीं वो सब ठीक है एवा देखिए सारे मेमान आ होगी है आई हो देखिए जी बात क्या है अब बता ही न तेखिए मेरी परेशानी बढ़ती जा रही है और भाई परेशान होने की कोई बात नहीं एक चोड़ी सी रिक्वेस्ट है कैसी रिक्वेस्ट आपको यादे मैं आपके घर आया था आपकी बेटी को देखना है और मैंने आपको कहा था मुझे देख बिल्कुल नहीं चाहिए जी मुझे अच्छी तरह से यादे आपने कहा था कि आपको देख नहीं चाहिए तो अब क्या चाहिए आपको मैं अपनी जुगान का पक्का किड्नी? पर किसकी? बैशाद आको बताना भूल लिया कि मेरी तब्यत दरसल ठीक नहीं रहती और जल से जल अगर किड्नी ट्रांस्प्लांट नहीं हुआ तो मैं जादा दिन नहीं बच पाऊंगा किड्नी ट्रांस्प्लांट? देखिये, आपके बेटी की शादी है और कुछी दिन बार उसका ससुर, यानि के मैं, मर जाए तो आपको कैसा लगेगा? धिरिन जी, मैं अपनी किड्नी कैसे मेरा मतलब? मैंने पूरा पता लगा लिया हम दोनों की किड्नीस मैच होती है अच्छा, तो इसका मतलब ये शादी भिया ये सब ढून है तो अरसल आपको मेरी किड्नी चाहिए इसलिए आपनी ये सब अब फेरों में दो गंडे हो रहे है बहुत समय आपके पास सोच लीजिए और वैसे भी हम दोनों वेक परिवार का हिस्सा अने जार है तो एक परिवार वाले का फर्स पनता है दूसरे परिवार वाले की जान बचाने का आपको देज ने चाहिए तो क्या चाहिए किड्नी, किड्नी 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 कुमार साथ आपको दून रहे थे कुमार साथ अपने पत्नी के साथ वह आपको ढून रहे थे सरीता दर्वासा पंद कर दो बताता हूं अभी तो बताईए मुझे बहुत घपराट हो रही है दिर्यंद्री जी ने मुझसे कुछ मांगा है पता था मुझे कि ये शादिय देहच लिए बिना हो यह सकती वैसे कितने पैसे मांगे है उन्होंने नहीं उन्होंने मुझसे पैसे नहीं मांगे तो फिर? सरीता उन्होंने मुझसे मेरी किट्नी मांगी है किट्नी? हाँ सरीता इसका मतलब यह सब शादिय वादिय धोंग है वो आपकी किट्नी लेना चाहते है मुझे भी यही लग रहा है यह अचानक से उनका मेरे घर आना फिर दो दिन में शादी और अब यह सब कुछ सरीता मुझे तो इसमें बहुत बड़ी साजिस लग रही है तो क्या अब अब हमारे विशागा कि शादी है इससे टोचे अगर मैने किट्नी नहीं दी तो ऐसा ही होगा नह सरीता तुम मत रू यह दो काही हम रूप क्यो मत भी तो मत रहार कि अज़ के अज़ जहते आए और सारे महमान आचुके है और अगर इस बार भी हमारे पीशा का किशादी नहीं तो भूरी तरग टोट जाएगी एक जखम तो पहले ही खा चुकी है लेकिन अब दुबारा भूम परदाश्ट नहीं कर पाएगी मैं जानता हूँ सरीता तुम ठीक कह रही हो इसलिए मैंने और सोच लेया है मैं अपनी किद्णी दोंगगा हाँ सरीता मुझे कुछ निहीं होगा सरीता और वैसे भी इंसान के शरीर में दो किद्णी या होती है जिससे उसका शरीर चलता है लेकिन फिर भी इंसान एक किड्नी के सहारे जी सकता है मुझे ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा है अगर कुछ उचनिच हो गई तो तो मैं आपको खोना ने चाहते हूँ नहीं सरिता मुझे कुछ नहीं होगा और अगर मुझे कुछ हो भी गया तो कम से कम मेरी आत्मा को ये सोच कर संतुष्णी तो मिलेगी ना कि मैंने अपनी बच्ची के खातिर उसके पैदाईस से लेकर उसके शादी तर्फ सब कुछ किया प्रीज हालो सर मैं अनुझ इस हॉस्पिटल कर दीन करिश्मा की मौत की ख़वर सुनकर आयम शॉक्ट वह बहुती काभिल नर्सी वेसे डोक्रस अब एक बात समझ में नहीं आ रही है करिश्मा ने अचानक्स छुट्टी क्यू ली और फिर यहांसे मुंबइ चली गी वी कहास वह यह खिली एक आप चली जानें और यह जाने के बाद वो कहां गयी किस लिए अच्छी ने पता करिश्मा के producer गय से कोई जादा जानकरी मिनी नहीं क्या बदा सकते हैं के यहां पर करिश्मा को कोई सामान वागर पड़ा है? आप जाए तो करिश्मा का लॉकर देख सकते हैं जी यह दर दिखाए यह लॉकर आईए चलिए अरी सर इस लॉकर कर देखकर मुझे मेरी नानी की अलमारी याद होगी वो भी अपना सारा सामान ऐसे ही ठूस ठूस के रखती थी सर यह तो किसी मरीज की मेडिकल रिपोर्ट है किस की फाइल है यह देख? उदे कुमार उदे? विशाका के पिताजी हुदे कुमार इस फाइल को तो हॉस्पिटल के रिकॉर्रूम में होना चाहिए यह करिश्मा के लॉकर में कैसे है मतल इस करिश्ma उदे जी और उसके परिवा वागन कु जानती थी अगर यह हो पदिवार वाले तो पता रहे थे ही की नहीं तो की परिवार ने तो क्यों है? वोदय जी को फूट पॉइजनिंग थी और उनके सारे टेस्ट किड्णी के करवाए गए हैं. क्या? कहीं? याद यह क्या चक्कर है? नहीं, नहीं, दया, कुछ ने कुछ तो गड़बड जरूर है, कुछ ने कुछ तो गड़बड है. अच्छ, डॉक्ट साथ, इस करिश्मा का बरताव कुछ अजीब लगा आपको? मतलब कुछ गड़बड लगा आपको कभी? नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं लगा. सर्थ, यह देखिए. माय कॉड, तो यह बात है. क्या बात है होदे? अरे, डॉक्टर, चंदबगास. आओ, बैठो, बैठो. यह अचानक क्या बात करना चाहते हो तुम उससे? और भावी जी क्यूर हो रही है? शादी में कोई मदद बगरा चाहिए? डॉक्टर, शादी की कोई बात है ही नहीं. अचा, तुम यह फाइल मेरी देखो ना, मेरी मेडिकल फाइल. यह फाइल चेट करके बताओ कि क्या मैं अपनी एक किड्नी डोनेट कर सकता हूँ? अधे, तुम्हारी बेटी की शादी हो रही है. और इस वक्त तुम्हें यह सवाल सूज रहा है? डॉक्टर, शादी न रुके, इसलिए तुम्हें यह बात पूछना हूँ तुम्हें, बताओ ना. क्या मतलब है? मतलब मतलब मैं बात में तुम्हें समझाओंगा, तुम पहले मुझे यह बताओ कि मैं एक किड्नी के सारे जी सकता हूँ या नहीं, बताओ, डॉक्टर मुझे प्लीज, बताओ ना. डॉक्टर, रिपोर्ट ठीक तो है ना? क्या हुआ चदरप्रकास, बताओ ना कुछ मुझे. क्या किड्नी देना जरूरी है? बस तुम इतना ये समझ लो कि किसी के जिन्देगी और मौत का सवाल है. देखो, अबर मैंने किड्नी डोनेट नहीं की ना तो मेरी बेटी के शादी रुख जाएगी. तेखो उदे, तुम्हारी एक केड्नी पहले से ही खराब है. क्या? Sarita, मुझे तो आज तक ये प्रॉब्लेम कभी मैसुसे नहीं हुआ. कैसे किड्नी फेलियर हो सकता है? क्योंकि उदे, तुम्हारी बॉड़ी दूसरी किड्नी से फंक्शन कर रही है. I'm sorry, अगर तुमने ये दूसरी किड्नी भी डोनेट कर दी तो… किड्नी डोनेट करने के लिए तुम मेडिकली फिट नहीं हो. देखो, ऐसा मत को, दॉक्टर. मुझे ये किड्नी दान करने ही पड़ेगी. किसी भी आलत में, दॉक्टर, प्रीज, जब चेकर के बताओ. कोई तो रास्ता निकालो. किड्नी डोनेट करना मतलब मौत को दावाद देनी जैसा है. आओ. क्या हुआ माँ? आप परिशान लग रहे हैं? नहीं, असी कोई बात नहीं. फेरे का समय हो गया है, आओ. अरे उदे जी, आप भी को धून रहा था? पेरे लगवाई या फेर मैं बारात वापस? जी नहीं. बारात वापस ले जानी की नपत नहीं आएगी. मुझे पता था, आप बड़ी समझदार इंसान हो, सई डिसिशन लिया. और वैसे आप अपनी बेटी को इतना प्यार जो करते हो, आएए. यकिन नहीं आ रहा है दाया. शादी के नाम पे ऐसी सोदे माची. करते हैं. रोग जाईए तरिक्ता जी जी उदाईजी का है बुद्धू ये कहा है उदाईजी ये तो थेब तहाँ चले गए आप लोग यहां फिर से क्या हुआ हमारा उदाईजी से बात करना बहुत ज़रूरी है ज़र बुलाईए होने उदाईजी उदाईजी कहा गए उदाईजी बुलाईए ममी पापा कहा चले गए आपके पापा कहा है इसका जवाब अब यह देंगे तेरेंदर जी जो देंगे ना मझे कुछ नहीं पता है नहीं पता तो सालक का रहा है हाँ सर मेरे कुछ नहीं किया सर मेरे अनका असली बेटा भी नहीं सर मेरे पती को यह लोगा ने गायब करवाय होगा और किक्नी के लिए यह लोग शादी तोड़ने के धम के दे रहे थे सर मैं मानता हूँ इसी प्लैन के जर्ये मैंने किड्नियों का व्योपार किया क्या शैद इसलिए उन कुनाओं की सजा है कि मेरे कुद की किड्नी बेकार हो गई लेकिन इस बार सर मैं कुद की जान बचाने के लिए कर रहा था इसके लिए किसी और की जान चली जाए अब बताओ करिश्मा को क्यों मारा सर मैंने करिश्मा को नहीं मारा बलकि वो तो मेरी मदद करती थी मरीज दुनने में सर इस बात मैंने गैंग वालों को बताए पिगर एक किड्नी गाइब कर दी उसी बात को लेकर वो मुझे ब्लैक मिल कर रही थी कि वो बाकी गैंग वालों को और विश्मा को ये बात बता देगी इसी लिए तुमने करिश्मा को मारा इसी लिए नहीं सर मेरा यकीन मानो मैंने उसे नहीं मारा उचे लगता है कि सर उसके मौत के पीछे मेरे बाकी गैंग वालों का हाथ है कौन है तुमारे साथी का लेकर गए उदाए को किड्नी निकलवाने अपरेशन चैस शुरू भी हो गया होगा कहा हो रहा है किड्नी निकालने का ओपरेशन चल्ड़ दॉक्तर ओपरेशन शुरू कर देखो तुम जो यह कर रहे हो ना ठीक नहीं कर रहे हो पक्वास बंकर आपना काम कर जल्दे अबे चल्दी कर ना? कोने वा? कोने? कि यहाँ कोने? अपने जर्म का इनाम तो लेती जाओ कि औपयो के भी आए सब समुंकर के अले कि लिए कि अमने लोगों कि को क्यों मारा तुम्की करिश्मा इंमें टो का देरी लेकिन तुम्ने लेगे करिश्मा का खू कि यह दिये अजै कि दिरे अंगता तुम्ने евой हंद्टी नosटा भी उच्छीं ता görünours जुदाई का ब्लड ग्रूप, बॉम्बी ब्लड ग्रूप है, एक रेर ब्लड ग्रूप है ना? यही प्लान ता सर, लिकिन आप सी हैडी बालों की वज़े से वो सब चौपट हो गया करिश्मा का खून और कितने सारे मासूम लोगों के किड्नियों की जोरी तुम्हे तो फांसी ही होगी इतना काफी है तुम्हे फांसी के फंदे तक पहुचाने के लिए जय हुन्ती, ले जा इससे सुद कैसे आप, तबित कैसे आपकी? आप ठीक तो है आप सरीता, विशा का बेटी, तुम लोग रो कि मैं, क्या हो मुझे? मैं आपसे काभी बात नहीं करूंगी, आपको क्या लगा? मेरी शादी अपकी जिन्दी की से साधा सरूरी है ऐसी कोई बात नहीं तरहसल मैं और सरीता हम तो सिर्फ तुबारी खुशी चाहते है मेरी खुशी आप से, आप से, माना बागी लडगयों की तरफ मेरा भी सपना है कि मेरा भी अच्छा पती हूँ, लेकिन वो पती मुझे अपने पिता की कीमत पर पिरकुल नहीं चाहिए देखाओ देज, आपकी बेटी भी शाखा, कितनी समझदार है, स्यानी है, और सही बोल रही है एक बात हमेशा ध्यान में रखना, बेटी गर का सम्मान होती है, सुख होती है, खुशी होती है उसके हाथ पिले करना तो सहुबागे की बात होती है, लेकिन उसके लिए माता पिता वह अपनी जान दाव पर लगाने की कोई जरूरत नहीं अजिन, ACP सहब, मैं आपसे बाता करता हूँ, जाहे कुछ भी हो जाए, मगर मैं इंतजार करूँगा, अब की बार मैं अपनी बीटी का हाथ सिर्फ उसी को दूँगा, जो इसके लाये को, आप सब का बहुत हो शुक्रिया, पैटी थैंक यू बेरी मच्छ अजय को दूँख और मिच्छानल, वस्माज़र है